दोस्तों peanut butter को लेके अकसर लोग बहुत ज़्यादा confused रहते हैं कि क्या आपको peanut butter खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए कुछ लोग कहते हैं कि peanut butter बहुत healthy होता है, वहीं कुछ लोग ये भी कहते हैं कि peanut butter बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए, ये आपकी सिहत के लिए नुकसान दायक होता है, तो आखिर सचाई है क्या, दोस्तों in short अगर मैं आपको बताऊं तो peanut butter एक बहुत ही healthy चीज है, एक healthy snack है ज आते हैं, तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, और कौन ऐसे लोग हैं जिनको peanut butter बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए, तो अगर आप peanut butter lover हैं, आप इसको खाना तो चाहते हैं, लेकिन इन सभी चीजों को लेकर confused हैं, और decide नहीं कर पा रहे हैं कि आपको क्या कर healthy हमेशा. पीनेट बिटर एक बहुत ही healthy चीज है, और अगर आप इसको खाते हैं, तो इससे आपको बहुत सारे health benefits भी मिलते हैं. सबसे पहला benefit जो कि आपको peanut butter खाने से मिलेगा वो है, कि ये एक protein का बहुत ही बढ़िया source है. दोस्तो पीनेट बिटर के अंदर बहुत सारा protein होता है, क्योंकि आप जानते हैं मुमफली क्या चीज है, मुमफली में protein ही होता है mainly. तो पीनेट बिटर के अंदर mainly protein ही पाये जाता है, और इसके अंदर इतना अच्छा protein होता है, कि 9 के 9 essential amino acids इसके अंदर एक ही जगा आपको मिल जाते हैं. पीनेट बिटर खाने से बहुत ही जादा amazing results मिलते हैं. पीनेट बिटर खाने का दूसरा फायदा आपको मिलता है weight loss के लिए. अगर आप weight loss करना चाते हैं, तो आप पीनेट बिटर को इसक्तमाल कर सकते हैं. बैसे बहुत सारी लोग दोस्तों ही सोचते हैं, कि पीनेट बिट बिटर खाने से वजन बढ़ता है, क्योंकि इसके अंदर fat होते हैं. और यह सोचना लाजमी भी है, क्योंकि पीनेट बिटर के अंदर 50% जो quantity है, वो तो fats की ही होती है. लेकिन आप जान लीजिए कि ये जो fats हैं, पीनेट बिटर के अंदर ये healthy fats होते हैं, और ये आपको नु क्योंकि इसके अंदर protein भी जादा है, तो इसकी वज़ा से आपको weight loss करने में मदद मिलती हैं. लेकिन एक चीज़ का आपको खास ध्यान रखना चाहिए, कि पीनेट बिटर को हमेशा moderate quantity में ही आपको खाना है. अगर आप पीनेट बिटर को जादा quantity में खाना शुरू कर देत है. दोस्तों, बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि पीनेट बिटर heart health के लिए अच्छा नहीं होता है, बलकि बुरा होता है, क्योंकि इसके अंदर fat की quantity जाता है और ये आपके cholesterol को बढ़ा सकता है. लेकिन studies की अगर हम मानें, तो बात कुछ और ही है. पीनेट बिटर के अंदर जो fats होते हैं, वो healthy fats होते हैं, heart healthy fats होते हैं, जिनको कहते हैं monounsaturated fatty acids और polyunsaturated fatty acids. ये दोनों ही जो fatty acids हैं, ये heart के लिए अच्छे होते हैं, olive oil के अंदर ये पाए जाते हैं, और भी दूसरे बहुत सारे ऐसे healthy oils, जो कि recommend के जाते हैं heart patients को, उनके अंदर ये वाले fatty acids पाए जात हैं, तो peanut butter को खाने से आपकी heart health को नुकसान नहीं होता है, बलकि फायदा होता है, क्योंकि इसके खाने से आपकी body के अंदर LDL cholesterol कम हो जाता है, LDL cholesterol वो bad cholesterol है, जो कि आपकी नसों के अंदर जम जाता है, और वहाँ पर heart attack या stroke जैसे बिमारियां पैदा कर देता है, peanut butter body के अंद विटेमिन E काफी जादा quantity में पाया जाता है, और विटेमिन E हमारी body के अंदर cancer को रोकता है, खासत और से stomach cancer, colon cancer, liver cancer और prostatic cancer को रोकने के लिए ये peanut butter अगर आप खाते हैं, तो आपको बहुत ही बड़िया protection मिलता है, peanut butter diabetic friendly भी होता है, यानि diabetic patients भी इसको बड़ी असानी से खा सकते हैं, कुछ studies में पाया गया कि अगर कोई इनसान एक हफते में 5 दिन 2 tablespoon peanut butter को खाता है, तो उसके अंदर diabetes का risk 30% तक कम हो जाता है, peanut butter के अंदर carbohydrate content काफी जादा कम होता है, और protein content जादा होता है, और इसी वजह से ये आपकी blood sugar को बढ़ाता नहीं है, peanut butter आपकी bones को भी strong मनात है, हड्यों के अंदर calcium को भी बढ़ाता है, क्योंकि इसके अंदर calcium content काफी जादा होता है, और omega-3 fatty acids भी कुछ quantity में इसके अंदर पाया जाते हैं, जब आप peanut butter को regularly खाते हैं, तो उससे आपकी bones के अंदर जो density है वो बढ़ती है, और आपके joints के अंदर जो lubrication होता है, grease होता है वो भी बढ़ता है, जिसकी वज़य से चलने फिरने में भी काफी ज़्यादा आसानी आपको हो जाती है, अब सवाल आता है कि अगर आप peanut butter लेना चाहते हैं, तो आपको कौन सा peanut butter लेना चाहिए, और लेते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आपके पास time है और आप जानते हैं, तो आपको peanut butter खुद ही घर पे अपने आप बनाना चाहिए, बहुत ही असान सी इसकी recipe होती है, आप अगर YouTube पे search करेंगे, तो आपको बहुत सारी असान recipes peanut butter बदाने की मिल जाएंगी, लेक make sure करें कि उसके अंदर added sugar नहीं है, ये भी make sure करें कि उसके अंदर added trans fats नहीं है, और added salt नहीं है, या फिर salt बहुत ही कम है, दोस्तों बहुत सारी companies अपने peanut butter के taste को बढ़ाने के लिए उसके अंदर refined sugar डाल देते हैं, उसके अंदर hydrogenated oils को डाल देते हैं, और कई बार उसमें बह comment करूँगा आपको wow life science का ये super seeds वाला crunchy peanut butter, दोस्तों wow life sciences का ये crunchy super seeds peanut butter दूसरे peanut butter से काफी अलग है, अलग कैसे है, ये जो crunchy peanut butter है, दोस्तों wow life science वाला है, इसके अंदर जो crunch है, आपको वो मिलता है super seeds की मदद से, यानि जो आम तोर पे आपको crunchy peanut butter मिलते हैं उनके अंदर crunch होता है मुमफली की वज़ा से लेकिन इसके अंदर मुमफली के paste के साथ साथ मुमफली के इस butter के साथ साथ आपको बहुत सारे super seeds जैसे कि shear seeds है, pumpkin seeds है या sunflower seeds है या फिर watermelon seeds है ये सभी seeds इसमें डाले गए हैं और ये seeds आप आपको एक खास तरह के crunch का एहसास दिलाते हैं और ये seeds जैसा कि आप जानते हैं super seeds है यानि बहुत ही ज़ादा अच्छी nutritional value भी रखते हैं बहुत सारा fiber भी रखते हैं तो इनके additional benefits इनके additional vitamins और minerals भी आपको इस peanut butter के अंदर मिल जाते हैं जिसकी मुझा से इसकी जो efficacy है जो इसक कई गुना बढ़ जाते हैं wow life sciences के इस peanut butter के अंदर आपको 28% protein मिलता है यानि 100 gram में आपको 28% protein मिल जाता है ये 100% natural peanut butter है इसके अंदर zero added sugar है 100% bowl great peanuts से से ये बनाया जाता है और इसके अंदर कोई preservative भी नहीं है कोई palm oil नहीं है कोई emulsifier नहीं है और कोई भी artificial flavoring agent भी इसके अंद नहीं डाला गया है इसको आप bread पे लगा के या फिर इसको आप रोटी के साथ या शेक में डालके या फिर किसी fruit के साथ अराम से इस्तमाल कर सकते हैं सिर्फ अगर आप diabetic patient है तो आपको ये crunchy super sweets वाला peanut butter नहीं लेना है क्योंकि इसके अंदर jaggery होती है गोड होता है ऐसे लोग रहेगा इसके लावा सभी लोग इस peanut butter को आराम से इस्तमाल कर सकते हैं इसके बारे में अगर आप और जादा जानना चाते हैं या फिर इस peanut butter को आप purchase करना चाते हैं तो सभी links आपके convenience के लिए मैं नीचे description box में और print comment में छोड़ दूँगा तो वहाँ से click करके आप इसके ब बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक दिन में कितना peanut butter आप ले सकते हैं दोस्तों जैसा कि मैं आपको शुरू से ही बता रहा हूं कि peanut butter को आपको हमेशा moderation में लेना चाहिए क्योंकि जादा लेने से इसके बजाए फायदे कि आपको नुकसा इसको खाना चाहिए इससे जादा आपको कभी भी नहीं खाना चाहिए दूसरा सवाल है कि कौन ऐसे लोग है जिनको peanut butter बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए तो peanut butter अगर आप moderation में लेते हैं पूरी तरह से safe हैं सभी लोग इसको खा सकते हैं लेकिन अगर आपको peanut से allergy है कुछ के अंदर problem आ जाती है तो सिर्फ ऐसे लोगों को इसको इसको इस्तमाल नहीं करना चाहिए अदरवाईस सभी लोग चाहे वो heart patient हो चाहे उनका cholesterol बढ़ा हुआ हो चाहे उनको diabetes हो ऐसे सभी लोग peanut butter को और आम से खा सकते हैं लेकिन moderation के साथ सबसे important चीजी है कि moderation के साथ और खा लेना है तो उससे आप safer side पे भी रहेंगे और दूसरे कि आपको इसके फायदे भी मिलते रहेंगे इसके साथ अगर आप चाहें आप और दाता make sure करना चाहते हैं कि आपके लिए ये खाना safe है तो हमेशा पहले अपने doctor से इसके बारे में consult कर लें कि क्या आप peanut butter को इस्तमाल कर सकते हैं अपनी right में शामिल कर सकते हैं या नहीं दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे like कीजिए चैनल पर नए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए रोज कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें healthy हमेशा